हालो माई दियर स्टुदेंट्स, होप योल आर फाइन, ओके, सी, नाव टुदेए वी विल डू आर संशाइन, ओके, संशाइन में हमा जोग करने वाले हैं, तो यह तो टेक आउट यह संशाइन, और देन यू टेक आउट पेज नमबर 129, 129, 129 पेज नमबर निकलना है, दे किया था, मैट्स में, ओके, तो यह आज मैट्स में हम पेज नमबर 129 करने वाले हैं, निकला सबने, वेरी गूद, यह पेज निकल ली हैं, वेरी गूद, ओके, सी, अभी यहाँ पे हम आज क्या सिखने वाले, बीगर एंड स्मोलर नमबर, ओके, तो आज हम सखेंगे कि कौ कौं सा बीग नमबर है और कौं सा बीग नमबर है और कौं सा स्मोल नमबर है, ओके, तो लेट च्टर, शी, इन प्रोजेक्टर, here you can see, मैन नहीं जावाद हैं, मैं आवाद यहाँ आवाद सिखनाः दिदू, see here how many cards you can see let us count 1, 2, 3, 4 and 5 cards see how many cards over here 5 cards ओके और next देखो कितनी cards हम count करेंगे उसमें भी ओके see here 1, 2, 3 and 4 तो पहले हमने कितनी 5 cards count की थी है ना और फिर हमने 4 cards count की तो 5 बिग नमबर है की 4 बिग नमबर है yes 5 is the bigger number and 4 is the smaller number okay understood कि big किसको बोलते है और small किसको बोलते है okay see now आपकी बूक में नीचे यह जो part है यह आपको मेरे साथ करना है okay so you have to take your pencil also in your hand okay अभी यहां पर आप देखो कितनी pencil से यह box में आपको यहां पर जो box दिया है ना उसमें लिखना है okay so how many count चलो हम count करते हैं how many pencils are there one two three and four so what you will write here four it is good work okay so आप यहां पर यह box में four लिखोगे लिख लिख लिया ओके अभी यहां पर one two three and four so what you will write here four and last में आप क्या देख रहे हो yes colorful balloons right so let us count the balloons now one two three four and five see आपकी book में भी five balloons है है ना तो what you will write here five यह चो square box है ना उसमें लिखना है यह circle box में आपको नहीं लिखना है वहाँ पर हम tick mark करेंगे इसलिए okay so tick कर अभी आपको क्या करना है tick the bigger number okay तो यह आपको देखना है कि five big है sorry four big है कि three big है यह दोनों में से four number big है कि three number big है yes four is bigger no so here यहाँ पर जो circle है यहाँ पर circle दिया गया है ना उसमें आपको tick mark करना है यहाँ पर tick करेंगे यहाँ पर आपको नहीं करना है कुछ okay यह pencil का जो box है circle यहाँ पर है वहाँ पर आपको tick करना है done okay see यहाँ पर kites है है और यहाँ पर balloons है तो kites कितनी है four और balloons कितने है five तो five is a bigger number कि four is a bigger number yes five is a bigger number so balloon में यहाँ पर जो circle है वहाँ पर आपको tick करना है यह से tick करना है okay done यहाँ पर pencil में tick mark और यहाँ पर balloon में tick mark यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है okay सिर्फ numbers ही लिखने है understood okay now turn a page page number 130 turn page करो page number 130 page से यहाँ पर आपको flowers दिखाए दे रहे हैं है ना तो आपको यह flowers में क्या करना है color the flowers with the smaller number in each group देखो अभी आपको color करना है आपको जो पसंद है color वो color आप करना but very nicely colors इसके बाहर नहीं जाने चाहिए इसे अच्छे से color करना है पर आपको क्या करना है कि जो small number है उसमें आपको color करना है सभी में आपको colors नहीं करने है आपको क्या करना है जो number small है उसमें ही color करना है तो पहले यह दोनों में से देखो, यह दोनों में से 1 और 4, तो कुन सा number small है, 1 is a smaller number than 4 ना, 4 से 1 number small है, तो आप यहाँ पे color करोगे, फिर यहाँ पे आप color नहीं करोगे, सिर्फ यहाँ पे color करोगे, यह आपका HWA, homework है, okay students, फिर 8 and 2, तो 8 is a small number, 2 is a small number, yes, 2 is the small number, right, 8 से 2 है, वो small है, तो यहाँ पे आप 2 number में color करोगे, यह पूरा फिलार आपको color करना है, यहाँ पे आपको color नहीं करना है, now 5 and 3, which is the smallest number, 5 है के 3 small है, yes 3 small है, तो यह फिलार में आप color करोगे, यह 5 में color नहीं करोगे, okay understood this page is your hw homework है okay students अच्छी तरह से color करना thank you